Welcome to my YouTube channel GS classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज हम अपने इस वीडियो में GIC LECTURER जिसमें 40 क्वेश्चन samanya adhyayan के आने हैं, उसी से रिलेटेड ये हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 9 है, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए कंप्लीट वॉच करिए, जिससे आपको एग्जाम में बहुत ही हेल्प मिलेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया? ऑप्शन नंबर ए है मारियाना वार्दी नाइनिस को, नाइनिस को। ऑप्शन नंबर बी है मोरिशाना कॉयट को। ऑप्शन नंबर सी है ए और बी दोनों को। एंड ऑप्शन नंबर डी है ना तो ए और ना ही बी। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ए व बी दोनों को। हाल ही में नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2020 से मारियाना वार्दी नाइनिस तथा मोरियाना कायट इन दोनों को संयुक्त रूप से दिया गया। मारियाना को यह मारियाना यह एक महिला हैं, इनको कैंसर पीड़ित बच्चों का इलाज करने के लिए तथा मोरिशाना काइट यह एक पुरुष है, इनको गिनी के अंदर महिलाओं के साथ हो रही हिंसा को रोकने के लिए यह पुरस्कार यानी नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया। प्रतिवर्ष 18 जुलाई को नेल्सन मंडेला दिवस के रूप में मनाया जाता है। वहीं 12 जुलाई को मलासा, मलाला दिवस के रूप में मनाया, 12 जुलाई को मलाला दिवस तथा 18 जुलाई को नेल्सन मंडेला दिवस के रूप में मनाया जाता है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस तारीख से उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 लागू किया गया? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 20 जुलाई। हाल ही में 2020 को या जो है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 इसको 20 जुलाई से लागू किया गया। या किस, या किस अधिनियम से में संशोधन, संशोधन है? तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 का ये संशोधित रूप है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 या 1986 यानी उपभोक्ता संरक्षण नियम 1986 का संशोधित रूप है, जिसे 20 जुलाई से लागू किया गया है। ये डेट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिएगा। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सी एस शेषाद्रि का निधन हो गया है, यह किस क्षेत्र से संबंधित थे? ऑप्शन नंबर ए है प्रसिद्ध पत्रकार, ऑप्शन नंबर बी है प्रसिद्ध गणितज्ञ, ऑप्शन नंबर सी है प्रसिद्ध शास्त्रीय संगीत गायक एंड ऑप्शन नंबर डी है प्रसिद्ध बांसुरी वादक। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी प्रसिद्ध गणितज्ञ। शेष वगैरह जिसमें मतलब शेष प्लस ये सब किससे रिलेटेड है या गणितज्ञ से रिलेटेड है। तो हाल ही में सी एस शेषाद्रि का निधन हो गया है, वह एक प्र-, प्रसिद्ध गणितज्ञ थे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना शुरू करने की घोषणा की गई है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, दिल्ली के द्वारा। हाल ही में दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना की शुरुआत की गई है। प्रेजेंट टाइम में दिल्ली के जो सीएम है वो अरविंद केजरीवाल हैं। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ द्वारा ध्रुवास्त्र का सफल परीक्षण किया गया है, यह क्या है? तो ध्रुवास्त्र एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ध्रुवास्त्र एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। बात आती है डीआरडीओ यानी डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, इसको 1958 को एस्टैब्लिश किया गया था और प्रेजेंट टाइम में इसके हेड जो है वो सतीश रेड्डी हैं। और डीआरडीओ का जो मोटो है वो विज्ञान के अंदर शक्ति है। इसमें जो ध्रुवास्त्र है, जब नाग को हम क्या करते हैं हेलीकॉप्टर से, जब नाग को हेलीकॉप्टर से चलाया जाता है या हेलीकॉप्टर से चलाया जाता है तो उसका नाम हेलीनाग हो जाता है, हेलीनाग। वहीं जब नाग को क्या कहते हैं ध्रुवास्त्र नामक या ध्रुव नामक हेलीकॉप्टर से चलाया जाता है तब इसका नाम, इसी नाग का नाम क्या हो जाता है, ध्रुवास्त्र हो जाता है। और ध्रुवास्त्र एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। हम चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सिकंदर के हमले के समय उत्तर भारत पर निम्नलिखित राजवंशों में से किस एक का शासन था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, नंदवंश का। सिकंदर के हमले के समय उत्तर भारत पर नंदवंश का शासक था। नंदवंश या महा नंदवंश की स्थापना किसके द्वारा की जाती है? महापद्मनंद के द्वारा नंदवंश की स्थापना की जाती है। महापद्मनंद के उत्तराधिकारियों की संख्या पुराणों तथा बौद्ध ग्रंथों में आठ मिलती है। कितना? आठ मिलती है। इस वंश का अंतिम शासक घनानंद था, जो सिकंदर का समकालीन था। उसे यूनानी लेखकों के द्वारा अग्रमीज, वहीं जेनोफोन के द्वारा उसे बहुत धनाढ्य व्यक्ति कहा गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है कि घनानंद को यूनानी लेखक किस नाम से जानते हैं? अग्रमीज नाम से जानते हैं, अग्रमीज। वहीं जेनोफोन वो इसे या जेनोफेन घनानंद को बहुत ही धनाढ्य व्यक्ति या बहुत ही धनाढ्य व्यक्ति के रूप में संशोधित करता है या संबोधित करता है। हखामनी साम्राज्य को ध्वस्त करने के पश्चात 327 ईसा पूर्व में 327 ईसा पूर्व में बसंत के अंत में एक विशाल सेना के साथ सिकंदर भारतीय विजय के लिए चला। लगभग दो वर्षों के अभियान के पश्चात दो सौ तीन सौ पच्चीस ईसा पूर्व में पूर्व के सितंबर माह में सिकंदर सिकंदर ने पाटल से यूनान प्रस्थान किया। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि सिकंदर के द्वारा कब भारत में प्रवेश किया जाता है? तो 327 ईसा पूर्व में, और मात्र दो वर्ष तक तक रहता है तथा 325 ईसा पूर्व में वह यहाँ से यूनान के लिए प्रस्थान करता है।
सिकंदर के आक्रमण के समय अश्वक मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस राज्य की जो स्त्रियां हैं वो क्या करती हैं, वो शस्त्र धारण करती हैं। तो अस, अस, अश्वक एक जो है वहाँ उस समय का एक सीमांत गणराज्य था जिसकी राजधानी क्या है, मत्सक थी। वहाँ यहाँ पुरुषों की, यहाँ पुरुष जो थे वो अधिक संख्या में उनकी मृत्यु हो गई थी, तो इस, इसके चलते स्त्रियों ने यहाँ पर शस्त्र धारण कर लिए थे। कहाँ पर? अश्वक गणराज्य की और यहाँ की राजधानी मत्सक थी। सिकंदर ने झेलम के झेलम नदी के तट पर राजा पुरु या राजा पोरस को पराजित किया, किंतु राजा पोरस की वीरता से प्रभावित होकर सिकंदर ने राजा पोरस को अपना मित्र बना लिया। कौन थे? राजा पोरस थे। वहीं बात की जाए जब सिकंदर आ रहे थे भारत में तो अपने साथ तीन व्यक्तियों को और ले आए थे। वो तीन व्यक्ति कौन थे? पहले हैं आर्ने सिक्रेटस, दूसरे हैं अरस्टी अरस्टोबुलस और तीसरे हैं निर, निरियाकस। ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तीन ऑप्शन मतलब एक अदर पर्सन का नेम दे देता है और पूछता है कि निम्नलिखित में से कौन है जो सिकंदर के साथ नहीं आए थे। तो कौन कौन आए थे? आर्ने सिक्रेटस, अरस्टोबुलस व निरियाकस। ये तीन ये तीनों लोग सिकंदर के साथ भारत आए थे। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया था। प्रथम भारतीय साम्राज्य किस शासक के द्वारा स्थापित किया गया था? इसका राइट आंसर है option number C Chandragupta Maurya के द्वारा। चंद्रगुप्त मौर्य यह मौर्य वंश का संस्थापक था। इसका उल्लेख विशाखा दत्त के मुद्रा राक्षस में वर्णित है। कभी कभी इस क्वेश्चन को ऐसे भी पूछता है कि मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है, तो मुद्रा राक्षस के लेखक ये है विशाखा दत्त हैं। और विशाखा दत्त के द्वारा जो मौर्य वंश से संबंधित जितनी भी जानकारी या फिर चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में विस्तृत वर्णन किया जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान जो आ, कौन है? विलियम जोन्स है। विलियम जोन्स चंद्रगुप्त मौर्य को बोलते हैं कि सेंड्रोकोटस ही चंद्रगुप्त मौर्य है। वहीं बात की जाए एरियन तथा प्लूटार्क, ये बोलते हैं एंड्रोकोटस ही चंद्रगुप्त मौर्य हैं। वहीं जस्टिन क्या बोलते हैं? जस्टिन ये चंद्रगुप्त मौर्य तथा सिकंदर महान के भेंट का उल्लेख करते हैं। जस्टिन सिकंदर महान व चंद्रगुप्त मौर्य के भेंट का उल्लेख करते हैं। कंफ्यूज नहीं होना है। जो विलियम जोन्स हैं वो सेंड्रोकोटस को चंद्रगुप्त मौर्य कहते हैं, वहीं जो एरियन तथा प्लूटार्क हैं वो एंड्रोकोटस को चंद्रगुप्त मौर्य कहते हैं, तथा जस्टिन जो हैं वो कहते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य या फिर विस्तृत उल्लेख करते हैं चंद्रगुप्त मौर्य व सिकंदर महान के भेंट किए। इनके जो इनके समय में कौटिल्य या फिर विष्णुगुप्त, कौटिल्य के बचपन का नाम विष्णुगुप्त है। ये क्या थे? प्रधानमंत्री के पद पर आसीन थे। और कौटिल्य के द्वारा कौन सी किसकी रचना की गई है? तो अर्थशास्त्र की, जो कि मौर्यकालीन शासन व्यवस्था पर आधारित एक प्रमुख पुस्तक है। चंद्रगुप्त मौर्य के समय चंद्रगुप्त की जो राजधानी थी वो पाटलिपुत्र थी। क्या थी? वो पाटलिपुत्र थी। पाटलिपुत्र का पुराना नाम अगर पूछा जाए तो वो बुलंदी बाग था। क्या था? बुलंदी बाग। वही जो पाटलिपुत्र यानी पटना में स्थित चंद्रगुप्त महल, ये मुख्यतः लकड़ी का बना हुआ था। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि लकड़ी का बना हुआ कौन सा महल था? तो चंद्रगुप्त महल ये जो है लकड़ी का मुख्यतः लकड़ी का बना हुआ था। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र है एक। कौटिल्य का अर्थशास्त्र क्या है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कौटिल्य का अर्थशास्त्र एक शासन के सिद्धांतों की पुस्तक है। ये किसके द्वारा लिखी? कौटिल्य या फिर विष्णुगुप्त के द्वारा लिखी गई है। कौटिल्य द्वारा जो अर्थशास्त्र है वो सिद्धांतों, वैसे नाम अर्थशास्त्र है लेकिन इस कंफ्यूज नहीं होना, इसमें अर्थशास्त्र के बारे में नहीं बल्कि शासन या फिर राज व्यवस्था के बारे में विस्तृत जानकारी दी गई है। कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में सप्तांग सप्तांग सिद्धांत सप्तांग सिद्धांत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में सप्तांग सिद्धांत की जो है पहली बार या फिर सर्वप्रथम व्याख्या करते हैं। सप्तांग सिद्धांत में सबसे ऊपर राजा है, पहले स्थान पर राजा है, दूसरे स्थान पर आमत्य है, दूसरे स्थान पर आमत्य है, तीसरे स्थान पर जनपद है, चौथे स्थान पर दुर्ग है, चौथे स्थान पर दुर्ग है, पांचवें स्थान पर कोष है, छठे स्थान पर कौन है? दंड है, छठवें स्थान पर दंड है और सातवें स्थान पर मित्र है। यानी सबसे छोटी यूनिट क्या है? वो मित्र है। सबसे बड़ा वो राजा है और सबसे लास्ट में क्या है? मित्र। यानी जो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में सप्तांग सिद्धांत बनाया बताया गया है उसमें राजा, आमत्य, जनपद, दुर्ग, कोष, दंड, मित्र, ये क्या है? ये क्रमित रूप से व्यवस्थित है। वहीं बात की जाए कौटिल्य के अर्थशास्त्र की तुलना किससे की गई है? मैकियावेली के प्रिंस से। मैकियावेली के प्रिंस से कौटिल्य के अर्थशास्त्र की तुलना की गई है। और इस टाइम में कौटिल्य चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम में किस पद पर थे? वो प्रधानमंत्री के पद पर आसीन थे। समस्त भारत का एकीकरण चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा किया जाता है। वो पहले शासक थे जो समस्त, जो संपूर्ण भारत है उसका एकीकरण करते हैं। दक्कन की विजय के साथ मालवा, गुजरात एवं महाराष्ट्र की विजय पहली बार किसने की थी? चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा पहली बार की गई थी। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। किसके शासनकाल में डीमेकस भारत आया था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बिंदुसार। बिंदुसार के शासनकाल में डीमेकस ये भारत आया था। स्ट्रैबो के अनुसार सीरिया के राजा एंटियोकस ने डीमेकस नामक राजदूत बिंदुसार के सभा में भेजा था। वहीं बात की जाए चंद्रगुप्त मौर्य, तो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में मेगास्थनीज आया था और मेगास्थनीज की जो प्रमुख कृति है वो क्या है? इंडिका है। मेगास्थनीज की प्रमुख कृति इंडिका है। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अभिलेख जिस जिससे यह प्रमाणित होता है कि चंद्रगुप्त मौर्य का प्रभाव पश्चिम भारत पर था, वह अभिलेख कौन सा है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 150 ईसा पूर्व का रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख। 150 ईसा पूर्व का रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख से यह प्रमाणित होता है कि चंद्रगुप्त मौर्य का प्रभाव पश्चिम भारत पर भी था। चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा 350 ईसा या 305 ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य व सिकंदर के साम्राज्य, मतलब चंद्रगुप्त मौर्य व सिकंदर के साम्राज्य के पूर्वी भाग के शासक कौन थे? वो सेलुकस निकेटर।
किसके साथ? चंद्रगुप्त 305 ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य व सेल्यूकस निकेटर के बीच एक युद्ध होता है, जिसमें सेल्यूकस निकेटर ये पराजित होता है और तथा अपनी पुत्री यानी हेलेना, जिसको कार्निया नाम से भी जाना जाता है, हेलेना या फिर कार्निया नाम से जाना जाता है, उसका विवाह चंद्रगुप्त मौर्य से करते हैं तथा चंद्रगुप्त मौर्य को दहेज के रूप में काबुल, कंधार, हेरात, मकरान, कौन से? काबुल, कंधार, हेरात और मकरान, ये चारों प्रांत को चंद्रगुप्त मौर्य को दहेज स्वरूप मतलब दे देते हैं। बाद में चंद्रगुप्त मौर्य अपने ससुर यानी सेल्यूकस निकेटर को उपहार के रूप में 500 हाथी दान करते हैं। कितने? 500 हाथी दान करते हैं। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। किसने सहिष्णुता, उदारता और करुणा के त्रिविध आधार पर राजधर्म की स्थापना की? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मौर्य काल के महानतम शासक अशोक के द्वारा सहिष्णुता, उदारता व करुणा के त्रिविध आधार पर राजधर्म की स्थापना की गई। अशोक के द्वारा धर्म धम्म नीति का प्रतिपालन किया गया। अशोक के इतिहास की जो जानकारी है वो मुख्यतः किससे मिलती है? उनके अभिलेखों से ही प्राप्त होती है। अभी तक कुल 40 से अधिक अभिलेख प्राप्त हो चुके हैं और अठारह में अशोक के अभिलेखों को पढ़ने का पहली बार प्रयास या पहली बार सफलता जेम्स प्रिंसेप के द्वारा किया गया। वहीं डी आर भंडारकर एक ऐसे शख्स हैं जिन्होंने केवल अभिलेखों के माध्यम से ही अशोक के इतिहास यानी केवल अभिलेखों के के सहारे ही अशोक के इतिहास को लिखने का प्रयास करते हैं। किसके द्वारा? डी आर भंडारकर के द्वारा। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकारी मौर्य प्रशासन का भाग नहीं है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अग्रहारिक। अग्रहारिक या मौर्य प्रशासन का जो है भाग नहीं है। अशोक के तृतीय शिलालेख, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि इसके तीसरे शिलालेख में तीन पदाधिकारियों का नाम मिलता है। पहला कौन सा है? पहला है युक्त, पहला है युक्त, दूसरा है प्रादेश, दूसरा कौन कौन सा है? रज्जुक, और तीसरा है प्रादेशिक। युक्त, प्रादेशिक, रज्जुक, इन तीन अधिकारियों का नाम अशोक के तीसरे शिलालेख में मिलता है। युक्त क्या थे? ये जिले के अधिकारी होते थे जो राजस्व वसूल करते थे। वहीं रज्जुक ये भूमि का पैमाइश करने वाले अधिकारी थे तथा ये आजकल के बंदोबस्त अधिकारी के भांति होते थे। किसके? आज जो रज्जुक होते थे आजकल के बंदोबस्त अधिकारी के भांति ये मौर्य काल में अपना कार्य करते थे। वहीं बात की जाए प्रादेशिक की, तो ये जो प्रादेशिक थे यह मंडल का प्रधान अधिकारी था। यह वर्तमान समय के संभागीय आयुक्त, वर्तमान समय के संभागीय आयुक्त की तरह कार्य करता था और इसके, इसको जो है न्याय व्यवस्था का भी कार्य इसको सौंपा गया था। मौर्य काल में व्यापारियों को जो अदर पॉइंट है इंपॉर्टेंट मौर्य काल से रिलेटेड, उसको भी देख लेते हैं। मौर्य काल में व्यापारियों के काफिले को सार्थवाह कहा जाता था। क्या? सार्थवाह कहा जाता है या कहा जाता था। वहीं सांची स्तूप, सारनाथ स्तंभ, इन सब का निर्माण अशोक के द्वारा किया गया। सांची स्तूप और सारनाथ स्तंभ, इन सब का निर्माण अशोक के द्वारा किया गया था। मौर्य युगीन सभी स्तंभ एक चुनार के बलुआ पत्थरों से निर्मित थे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। सूची ए में स्थान है तथा सूची दो में स्मारक को दिया गया है। तो सूचियों की सहायता से सही क्वेश्चन को का चयन करना है। कौशाम्बी, कौशाम्बी में कौन सा स्तूप मठ स्थित है? तो कौशाम्बी में ये घोषिता राम मठ स्थित है। कहाँ पर? कौशाम्बी में स्थित है। बात की जाए कुशीनगर में, तो कुशीनगर में राणा भर स्तूप यानी ए का दो है, ए का दो है और बी का क्या है? बी का, बी का ए का दो है और बी का, बी का इसमें कौन सा है? तीन है। श्रावस्ती, श्रावस्ती में कौन सा स्तूप है? धमेक, धमेक स्तूप यह श्रावस्ती में स्थित है। धमेक स्तूप, स्तूप यह जो है ये श्रावस्ती में स्थित है तथा सहेत महेत ये कहाँ पर स्थित है? ये श्रावस्ती। धमेक जो है ये सारनाथ में स्थित है, सॉरी, और जो है सहेत महेत या सहेत महेत स्तूप ये श्रावस्ती में स्थित है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी घोषिता राम मठ ये कौशाम्बी में स्थित है, रामाभर स्तूप ये कुशीनगर में स्थित है, धमेक स्तूप ये सारनाथ में स्थित है जो कि गुप्तकालीन है, सहेत महेत स्तूप ये श्रावस्ती में स्थित है। ये क्वेश्चन जो आयोग का फेवरेट क्वेश्चन है और कई बार पूछा गया, इसलिए इसको कई बार रिपीट कर रही हूँ ताकि आप लोग को याद हो सके। वहीं सांची स्तूप यह मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है, भरहुत स्तूप यह सतना जिले, मध्य प्रदेश के सतना जिले में स्थित है तथा अमरावती का स्तूप यह आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में स्थित है। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। वहीं बात की जाए अगर बौद्ध धर्म से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट की, तो बौद्ध धर्म ग्रहण करने के उपरांत अशोक की जो यात्रा थी वो उसका कभी-कभी क्रम पूछ लेता है। तो सबसे पहले वो बोध गया गए थे। सबसे पहले कहाँ गए थे? अशोक के द्वारा सबसे पहले बोध गया गए थे। इसके बाद, इसके बाद कुशीनगर, इसके बाद जो है कुशीनगर, कुशीनगर से लुम्बिनी गए थे। लुम्बिनी से कहाँ गए थे? कपिलवस्तु, कपिलवस्तु से कहाँ गए थे? सारनाथ, और सबसे लास्ट में श्रावस्ती गए थे। सबसे लास्ट में श्रावस्ती, यानी अशोक के द्वारा अपना जो आ, क्या है, अपना जो यात्रा है वो बोध गया से स्टार्ट किया जाता है और लास्ट में श्रावस्ती जाते हैं। ये क्रम याद किए रहिएगा कि जो अशोक की यात्रा का क्रम है बोध गया, कुशीनगर, लुम्बिनी, कपिलवस्तु, सारनाथ या श्रावस्ती, ये क्रमशः सही सुमेलित है। इस टाइप का क्वेश्चन पूछता है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा है। अशोक के शिलालेखों में कौन सी भाषा का प्रयोग किया गया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्राकृत भाषा का। अशोक के अभिलेखों को तीन वर्गों में विभाजित किया जाता है। पहला क्या है? शिलालेख, दूसरा है स्तंभ लेख, वहीं तीसरा है गुहालेख। शिलालेख चौदह विभिन्न लेखों का समूह है जो आठ भिन्न भिन्न स्थानों से प्राप्त हुए हैं। शिलालेख ये आठ भिन्न भिन्न स्थानों से प्राप्त हुए हैं। पहला कौन सा है? पहला है शाहबाजगढ़ी, दूसरा है मानसेहरा, तीसरा है कालसी कि उत्तराखंड में स्थित है, चौथा है गिरनार, पांचवा है धौली, छठा है जौगढ़, सातवां है एर्रागुड़ी और आठवां है सोपारा।
ये जो है आठ स्थान है जहाँ से अशोक के जो है शिलालेख प्राप्त हुए हैं। अशोक के अधिकांश शिलालेख प्राकृत भाषा एवं ब्राह्मी लिपि में लिपि में लिखे गए हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। जहां अशोक के अधिकांश शिलालेख प्राकृत भाषा एवं ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं, वहीं इनके केवल दो अभिलेख कौन कौन से हैं? शाहबाजगढ़ी अभिलेख और मानसेहरा। शाहबाजगढ़ी अभिलेख और मानसेहरा अभिलेख ये कहाँ पर स्थित है? ये शाहबाजगढ़ी एवं मानसेहरा अभिलेख ये ब्राह्मी लिपि में लिखी गई है, ना कि यह मतलब ये दोनों शाहबाजगढ़ी व मानसेहरा ये ब्राह्मी लिपि में ना होकर कौन सी लिपि में है? खरोष्ठी लिपि में है। दोनों याद किए रहिएगा कि ये खरोष्ठी लिपि में है। ब्राह्मी लिपि या खरोष्ठी लिपि में अगर पूछा जाए क्या अंतर है, तो ब्राह्मी लिपि जो है वो बाएं से दाएं लिखी जाती है। ब्राह्मी लिपि ये बाएं से दाएं लिखे, मतलब बी से ब्राह्मी, बी से बाएं, इसको इसी उनको तो कुछ सेट कर लीजिएगा, इसी तरह से याद कर लीजिएगा कि बी से ब्राह्मी, जो ब्राह्मी लिपि है वो बाएं से दाएं लिखी जाती है, वहीं जो बचती है खरोष्ठी तो ये दाएं से बाएं लिखी जाएगी। खरोष्ठी जो है ये दाएं से बाएं लिखी जाती हैं। अशोक के जो लिपि है वो ब्राह्मी, खरोष्ठी, आर्मेइक व यूनानी, इन चारों लिपियों में इनके जो है प्रयोग करते हैं। अशोक के शिलालेख में उसे किस नाम से जाना जाता है? उसे देवा नाम प्रियदर्शी। कभी कभी क्वेश्चन में ऐसे पूछते हैं कि देवा नाम प्रियदर्शी किसकी उपाधि है, तो ये अशोक की उपाधि है, जबकि पुराणों में इन्हें अशोक वर्धन कहा जाता है। अशोक वर्धन, पुराणों में अशोक को अशोक वर्धन कहा जाता है। और ये क्वेश्चन ये है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि किस अभिलेख में अशोक के जो व्यक्तिगत नेम है उसका उल्लेख किया गया है, तो मगनू, इसको मग, इसको मगनू ऐसे याद की करिएगा, मगनू यानी यम से हो गया मास्की, मास्की अभिलेख, जी से हो गया गुर्जरा अभिलेख, जी से हो गया गुर्जरा अभिलेख, यन से हो गया नेतूर अभिलेख तथा यू से हो गया उडे गोलम अभिलेख। यानी मास्की मास्की, गुर्जरा, नेतूर एवं उडे गोलम के लेखों में अशोक के व्यक्तिगत नाम भी मिलते हैं। वहीं बात की जाए कि ऐसा एकमात्र अभिलेख है जहां से, जहां पर अशोक ने स्वयं को मगध का साम्राज्य बताया, तो वो कौन सा अभिलेख है? वो है भाब्रू अभिलेख। भाब्रू अभिलेख, यहाँ पर अशोक ने आ, क्या क्या स्वयं को साम्राज्य बताया है। चलते हैं चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलिंग युद्ध का विवरण हमें ज्ञात होता है। कलिंग युद्ध का विवरण किसके द्वारा ज्ञात होता है या किस सोर्स से ज्ञात होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, तेरहवें शिलालेख द्वारा। अशोक के द्वारा कुल तेरह शिला शिलालेख स्थापित किए गए। उनमें जो पहला है उसमें पशुबल की निंदा तथा समारोह पर पाबंदी आदि की बात की गई है। दूसरे शिलालेख में देवा नाम प्रिय ने मानवों एवं पशुओं के कल्याण से संबंधित अनेक कल्याणकारी कार्य किए हैं। यानी यह जो देवानाम प्रिय की उपाधि है यह अशोक के दूसरे शिलालेख से मिलती है। यानी पहले शिलालेख में पशु की बात की गई है और दूसरे शिलालेख में पशु तथा मानव इन दोनों दोनों की बात की गई है। इसमें शिलालेख से पूछते हैं कि निम्नलिखित में से किसमें जो है पशु, किस शिलालेख में पशुओं की जो है निंदा की गई है या पशु बल की निंदा की गई है। तो आपको इसीलिए बता रहे हैं, सारे फैक्ट आपको याद होने चाहिए। तीसरे शिलालेख में अशोक के राज्य में प्रादेशिक रज्जुक एवं युक्तों को हर पाँच वर्ष धर्म प्रचार हेतु भेजा जाता था। ये भी क्वेश्चन मैं पिछले को जो है क्वेश्चन में जो क्या कर डिस्कस कर चुकी हूँ कि अशोक के शासनकाल में तीन अधिकारी थे, कौन कौन से? प्रादेशिक, रज्जुक एवं युक्त। इनको, इनका वर्णन तीसरे शिलालेख में किया जाता है। वहीं बात की जाए चौथे शिलालेख, इसमें धम्म नीति के बारे में विशिष्ट बातें बताई गई है। तथा पांचवें शिलालेख पांचवें शिलालेख में लोगों के कल्याण के लिए शासन के तेरह, तेरहवें वर्ष धम्म महामात्र नामक अधिकारी की नियुक्ति की गई है। यानी जो चौथा और पांचवा, चौथे में धम्म नीति के बारे में बताया गया है और पांचवें में धम्म महामात्र नामक अधिकारी की नियुक्ति के बारे में बताया गया है। वहीं बात की जाए छठा, छठे शिलालेख, तो इसमें प्रशासन एवं व्यापार की जानकारी मिलती है। तथा सातवें शिलालेख में, सातवें शिला, शिलालेख में विभिन्न धर्मों के बीच धार्मिक सहिष्णुता की बात की गई है। वहीं आठवां शिलालेख मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसमें आखेट के बदले धर्म यात्रा को अपनाने की बात की गई है। यानी चौथे, पांचवें एवं आठवें शिलालेख में ये किससे संबंधित है? ये धम्म नीति से संबंधित है। वहीं बात की जाए अगर नौवें शिलालेख, तो नौवें शिलालेख में विवाह, जन्मोत्सव आदि पर खर्चीले समारोह की पाबंदी की गई, मतलब जो, जो भी फिजूल के खर्चे होते थे उसको बंद करने की बात अशोक के नौवें शिलालेख से प्राप्त होता है। वहीं बात की जाए दसवें शिलालेख, तो दसवें शिलालेख में ब्राह्मणों एवं श्रम, श्रमणों के प्रति सम्मान भाव रखने की बात की गई है। बात की जाए ग्यारहवें शिलालेख में, तो इसमें जो है ग्यारहवें शिलालेख में धर्म के वर या धम्म को वरदान को जो है सर्वोत्तम बताया गया। जो धम्म का वरदान है उसमें सर्वोत्तम, इसमें भी पूरी तरह से ग्यारहवें शिलालेख में भी धम्म की बात की गई। वहीं बारहवां शिलालेख ये स्त्रियों से संबंधित है, इसमें स्त्री महामंत्रों के नियुक्ति की बात की गई। तथा लास्ट का और मोस्ट इंपॉर्टेंट है तेरहवां शिलालेख, इसमें शासन के आठवें वर्ष, शासन के आठवें वर्ष यानी दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग युद्ध, युद्ध कब हुआ था? तो अशोक के शासन के आठवें वर्ष यानी दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग युद्ध, अशोक का हृदय परिवर्तन तथा पड़ोसी राज्यों का उल्लेख किसमें मिला है? अशोक के तेरहवें शिलालेख से प्राप्त होता है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए तेरहवें शिलालेख, जिसमें कलिंग युद्ध का विस्तृत वर्णन किया गया है। साथ साथ अशोक के हृदय परिवर्तन व पड़ोसी राजाओं का उल्लेख भी इसी शिलालेख में मिलता है। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित प्राचीन भारतीय अभिलेखों में से कौन सा एक खाद्यान्न को देश में संकट काल में उपयोग हेतु सुरक्षित सुरक्षित रखने के बारे में प्राचीनतम शाही आदेश है? क्वेश्चन को एक बार फिर से सुन लेते हैं। निम्नलिखित प्राचीन भारतीय अभिलेख में से कौन सा एक खाद्यान्न को देश में संकट काल में उपयोग हेतु सुरक्षित सुरक्षित रखने के बारे में प्राचीनतम शाही आदेश है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सोहगौरा ताम्रपत्र।
मौर्य काल में जो टैक्स चोरी की जाती है, टैक्स चोरी, इसके लिए मृत्यु दंड का प्रावधान था। जो मौर्य काल से रिलेटेड अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको देख लेते हैं कि जो टैक्स चोरी के लिए मृत्यु दंड का प्रावधान था। वहीं मेगास्थनीज ये चंद्रगुप्त मौर्य के दरबारी थे और इनके शासन या चंद मेगास्थनीज के द्वारा चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे और इनके द्वारा इंडिका नामक पुस्तक लिखी गई थी। इन्होंने भारतीय समाज को सात श्रेणियों में बांटा था। भारतीय समाज को सात श्रेणियों में बांटा था। उसमें कौन से? दार्शनिक, कृषक, पशुपालक और पहले थे दार्शनिक, दूसरे थे कृषक, तीसरे थे पशुपालक, चौथे थे कारीगर, पांचवें थे योद्धा, छठे थे निरीक्षक और सातवें और लास्ट कौन थे? मंत्री। यानी इंडिका में जो मेगास्थनीज के द्वारा भारतीय समाज को बांटा गया था वो किस कितने भागों में बांटा गया था? वो सात भागों में बांटा गया था। और इनके मेगास्थनीज के द्वारा दास प्रथा का कोई भी वर्णन नहीं मिलता, यानी मेगास्थनीज के द्वारा ये दास प्रथा का उल्लेख नहीं किया जाता है। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन मौर्ययुगीन अधिकारी तौल माप का प्रभारी था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए पौतवा अध्यक्ष। मौर्यकालीन अधिकारी पौतवा अध्यक्ष ये तौल माप का प्रभारी था। वहीं बात की जाए पड़िया अध्यक्ष तो ये वाणिज्य विभाग से संबंधित था। सीता अध्यक्ष ये कृषि विभाग से संबंधित था तथा सू, सूना अध्यक्ष यह बूचड़ खाने का प्रभारी था। सूना अध्यक्ष यह बूचड़ खाने का प्रभारी था, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी तथा उत्तरी पश्चिमी भारत में सर्वाधिक संख्या में तांबे के सिक्के को जारी किया गया था। तो सर्वाधिक संख्या में तांबे के सिक्के किस शासकों द्वारा जारी किया गया था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी कुषाणों के द्वारा। बात की जाए सर्वाधिक संख्या में तांबे के सिक्के ये कुषाणों के नाम पे है। वहीं अगर सबसे अधिक शुद्ध सोने के सिक्के किस शासकों के द्वारा जारी किए गए तो ये भी कुषाण वंश के शासकों के द्वारा। वहीं सबसे अधिक सोने के सिक्के अगर पूछता है कि सबसे अधिक सोने के सिक्के किस शासकों के द्वारा जारी किया गया तो ये गुप्त शासकों के द्वारा। किसके द्वारा? गुप्त शासकों के द्वारा सबसे अधिक सोने के सिक्के जारी किए जाते हैं। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। शक संवत कब प्रारंभ किया गया? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी अठहत्तर ईस्वी में। शक संवत की शुरुआत अठहत्तर ईस्वी में किया गया था। वहीं अगर पूछे विक्रम संवत तो विक्रम संवत की शुरुआत सत्तावन ईसा पूर्व में किया गया था। यानी शक संवत एवं विक्रम संवत के बीच एक सौ बीच एक सौ पैंतीस वर्ष का अंतराल है। ये भी पूछता है कि शक संवत एवं विक्रम संवत के बीच कितने वर्ष का अंतराल है, तो 135 वर्ष का अंतराल है। मौर्योत्तर काल में जो आ, कुछ प्रमुख राजवंश हुए उनके नाम एक बार देख लेते हैं। मौर्योत्तर काल में प्रमुख राजवंश शुंग वंश, कण्व वंश, सातवाहन वंश या वाकाटक वंश। शुंग, कण्व, सातवाहन व वाकाटक वंश ये प्रमुख मौर्योत्तर काल के वंश थे। बात की जाए शुंग वंश की तो शुंग वंश की स्थापना पुष्यमित्र शुंग के द्वारा जो है अंतिम मौर्य सम्राट बृहदत्त के, के सेनापति किसके बृहदत्त अंतिम बृहद्रथ के अंतिम सेनापति कौन थे या मौर्य वंश के अंतिम सम्राट कौन थे? बृहद्रथ। उनके सेनापति पुष्यमित्र शुंग थे। उन्हीं के द्वारा यानी पुष्यमित्र शुंग के द्वारा बृहद्रथ की हत्या कर दी जाती है तथा एक नए वंश शुंग वंश की स्थापना की जाती है। शुंग वंश की जो राजधानी थी वो विदिशा थी, विदिशा थी। और पूछते हैं कई बार कि पतंजलि किसके समकालीन थे, तो जो पतंजलि थे ये पुष्यमित्र शुंग के समकालीन थे। इसमें एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल गया है कि मौर्य काल का अंतिम शासक कौन था, तो मौर्य काल का अंतिम शासक ये बृहद्रथ था। इसी की हत्या किसके द्वारा की जाती है? पुष्यमित्र शुंग के द्वारा तथा शुंग वंश की स्थापना की जाती है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में होता है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या होता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option number B, carbon dioxide लेना व ऑक्सीजन छोड़ना। यानी प्रकाश संश्लेषण क्रिया यानी फोटोसिंथेसिस में कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं तथा ऑक्सीजन को छोड़ते हैं। प्रकाश संश्लेषण वह क्रिया है जिसमें हरे पौधे प्रकाश एवं क्लोरोफिल की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड व जल के साथ क्रिया करके अपना भोजन बनाते हैं। इस क्रिया में जो बाई प्रोडक्ट के रूप में ऑक्सीजन निकलता है, यानी ऑक्सीजन को ये लोग रिलीज करते हैं। प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया है वो नीले एवं लाल प्रकाश में सबसे अधिक तीव्र से होती है। अगर क्वेश्चन में नीला लाल दोनों रहे तो आपको नीले जो है प्रकाश में टिक करना है, क्योंकि सबसे अधिक तेज जो है नीले प्रकाश के साथ करती है। वहीं दूसरे नंबर पर कौन सा है? लाल प्रकाश। वहीं बात की जाए प्रकाश संश्लेषण ये कहाँ पर होता है, तो क्लोरोप्लास्ट नामक नए रंग के लवक में होता है। हरे रंग जो क्लोरोप्लास्ट नामक हरे रंग के लवक में इस फोटोसिंथेसिस नामक क्रिया होती है। प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा प्रकाशीय ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में रूप, या रूपांतरित की जाती है। इस क्वेश्चन को ऐसे पूछते हैं कि किस क्रिया के द्वारा या किसके द्वारा प्रकाशीय ऊर्जा जो है ये रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है, तो ये है प्रकाश संश्लेषण के द्वारा। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा पौधे के लिए अनिवार्य सूक्ष्म पोषक नहीं है? इसका राइट आंसर है option number C sodium. Sodium जो है वो पौधों के लिए अनिवार्य सूक्ष्म पोषक तत्व नहीं है। पौधे के विकास के लिए जो 16 तत्वों को अनिवार्य बनाया गया है, 16 में जो 9 है वो बृहद रूप में यानी इन माइक्रो एलिमेंट्स हैं, इनको बृहद रूप में आवश्यकता होती है। वहीं जो 7 हैं वो उनको सूक्ष्म रूप में इनकी आवश्यकता होती है, सूक्ष्म यानी माइक्रो रूप में इनकी आवश्यकता होती है। बात की जाए बृहद रूप में, तो बृहद रूप में nitrogen, phosphorus, potassium, carbon, hydrogen, oxygen, calcium और मैग्नीशियम तथा सल्फर, ये 9 एलिमेंट्स हैं जिनको प्लांट को क्या करते हैं, ये जो है माइक्रो रेशियो में इनकी क्या होती है, इफिशियंसी होती है। वहीं बात की जाए जो 7 माइक्रो एलिमेंट यानी सूक्ष्म मात्रा में है वो कौन कौन से हैं, तो लौह यानी आयरन, जिंक, मैग्नीज, बोरान, तांबा, मॉलिब्डेनम तथा क्लोरीन, ये ये सात ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनकी जो आवश्यकता होती है वो सूक्ष्म मात्रा में होती है। तो इसमें से कौन नहीं है, तो इसमें से सोडियम नहीं है जिनकी आवश्यकता जो है सूक्ष्म मात्रा में पड़ती है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेब का हृदय रोगियों के लिए विशेष महत्व है क्योंकि ये बड़े स्रोत हैं। सेब जो है किसके बड़े स्रोत हैं? तो ये सोडियम व मैग्नीशियम के बड़े स्रोत हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सेब का हृदय रोगियों के लिए विशेष महत्व है क्योंकि ये सोडियम व पोटेशियम के क्या हैं, एक बड़े स्रोत हैं। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा विटामिन एवं उसकी कमी से होने वाला रोग सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है कैल्सीफेरॉल, इसकी कमी से अस्थि रुग्णता रोग। ऑप्शन नंबर बी है नाइसिन, इसकी कमी से पेलाग्रा रोग। ऑप्शन नंबर सी है कोबालामिन, इसकी कमी से रक्त अल्पता तथा ऑप्शन नंबर डी है रिबोफ्लेविन, इसकी कमी से बेरी बेरी रोग। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, जो कि सही सुमेलित नहीं है। बेरी बेरी रोग ये विटामिन बी वन की कमी से होता है। विटामिन बी वन का जो केमिकल नेम है वो थायमीन है। क्या है? थायमीन है। वहीं राइबोफ्लेविन ये विटामिन बी टू का जो है केमिकल नेम है और इसकी कमी से शरीर का भार कम हो जाता है। बात की जाए विटामिन ए तो इस, इसका केमिकल नेम रेटिनॉल है। विटामिन ए का केमिकल नेम रेटिनॉल है और इसके कमी से नेत्र सूखकर लाल हो जाते हैं या फिर नेत्र से संबंधित समस्या होने लगती है। वहीं विटामिन ई का जो केमिकल नेम है वो टोकोफेरॉल है तथा इसकी कमी से क्या होता है, बंधता हो जाता है। वहीं पायरिडॉक्सिन, पायरिडॉक्सिन ये विटामिन बी सिक्स का जो है केमिकल नेम है और इसकी कमी से मानसिक व्याधि नामक रोग हो जाता है। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। विटामिन सी का रासायनिक नाम है। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? इसका राइट आंसर है option number A ascorbic acid. Vitamin C का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। बात की जाए जितने भी विटामिन है उसका एक बार केमिकल नेम देख लेते हैं। विटामिन ए का केमिकल नेम क्या है? रेटिना या रेटिनॉल है। विटामिन बी का chemical name thiamine, vitamin B B two का राइबोफ्लेविन, विटामिन बी थ्री का जो है निकोटिन nicotinamide, vitamin B five, five यानी पेंटा होता है तो pantothenic acid, vitamin B six pyridoxine तथा विटामिन बी सेवन इसका केमिकल नेम है biotin, vitamin B eleven, B eleven इसका जो केमिकल नेम है folic acid, vitamin B eleven का केमिकल नेम फोलिक एसिड है। वहीं जो विटामिन सी का नाम केमिकल नेम एस्कॉर्बिक एसिड है। विटामिन डी का जो केमिकल नेम है वो कैल्सीफेरॉल है। कौन सा है? कैल्सीफेरॉल है। विटामिन ई का केमिकल नेम टोकोफेरॉल है तथा विटामिन के का केमिकल नेम एक फिलोक्विनोन है। क्या है? फिलो फिलोक्विनोन ये विटामिन के का केमिकल नेम है। यानी ये इसमें जितने भी विटामिन हैं वह उनके केमिकल नेम उन सबको जो है यहाँ पर कवर करने की कोशिश की गई है। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। शरीर में ऊतकों यानी टिश्यूज का निर्माण होता है तो टिश्यूज का निर्माण किससे होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी प्रोटीन से। शरीर में टिश्यूज यानी ऊतकों का निर्माण यह प्रोटीन से होता है। प्रोटीन या अमीनो एसिड से मिलकर बने, कई अमीनो एसिड मिलकर ये प्रोटीन का निर्माण करते हैं। प्रोटीन की कमी से मानव शरीर की जो ग्रोथ है वो क्या होती है? धीमी हो जाती है। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
तरुण अथवा वृद्ध व्यक्तियों में प्रोटीन की आवश्यकताएं होती हैं। तरुण अथवा वृद्ध व्यक्तियों में प्रोटीन की किस तरह से आवश्यकता होती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तरुणों में उच्चतर तथा वृद्धों में न्यूनतम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टार्च एवं स्टार्च एवं स्टार्च एवं सेलुलोज के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सही नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है दोनों वानस्पतिक उद्भव हैं। ऑप्शन नंबर दो है, ऑप्शन नंबर बी है दोनों बहुलक हैं। ऑप्शन नंबर सी है दोनों जो है आयोडीन के साथ रंग प्रदान करते हैं तथा ऑप्शन नंबर डी है दोनों ग्लूकोज के अणु से निर्मित हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, आयोडीन के साथ दोनों रंग प्रदान करते हैं। यह जो है इस स्टार्च व सेलुलोज के बारे में सही नहीं है। जो स्टार्च होता है, स्टार्च ये आयोडीन के साथ नीला काला रंग देता है। स्टार्च ये आयोडीन के साथ नीला काला रंग देता है। वहीं जो सेलुलोज है वो आयोडीन के साथ कोई भी रंग नहीं देता, यानी इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि सही सुमेलित नहीं है। बाकी तीनों ऑप्शन यानी ये वानस्पतिक उद्भव हैं, बहुलक हैं तथा ग्लूकोज के अणु से निर्मित हैं, यह इन दोनों यानी स्टार्च और सेलुलोज के बारे में सही है। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सूची एक जिसमें अंतःस्रावी ग्रंथियां दी गई है को सूची दो जिसमें स्रावित हार्मोन्स दिए गए हैं से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चुनाव करें। सही उत्तर का चुनाव करें। सूची ए में क्या क्या है? सूची ए जनन ग्रंथि, जनन ग्रंथि ये कौन सा है? ये प्रोजेस्ट्रॉन, ये एक जनन ग्रंथि है। वहीं पीयूष ग्रंथि ये क्या है? ये वृद्धि हार्मोन्स है। पीयूष ग्रंथि वृद्धि हार्मोन्स है। अग्नाशय, इसका स्रावण कहाँ से होता है? ये इंसुलिन से होता है और इसकी कमी से डायबिटीज नामक रोग हो जाता है तथा अधिवृक्क का सम, इसका संबंध कार्टिसोन से है। किससे? कार्टिसोन से है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी ए का ए ऑप्शन नंबर इसका इसका आप मिला लीजिएगा, इसका राइट आंसर क्या होगा? या इसको ऐसे देख लेते हैं, जो जनन ग्रंथि है वो प्रोजेस्ट्रॉन है, ये पीयूष ग्रंथ ये वृद्धि हार्मोन से संबंधित है, अग्नाशय ये इंसुलिन से संबंधित है तथा कार्टिसोन ये किससे संबंधित है? अधिवृक्क से संबंधित है। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्न में से किसकी कमी से मनुष्य में मधुमेह होता है? किसकी कमी से मधुमेह रोग होता है? इसका राइट आंसर है option number D insulin. Insulin की कमी से मधुमेह यानी डायबिटीज नामक रोग हो जाता है। इंसुलिन का निर्माण अग्नाशय के बीटा सेल्स से होता है। ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इंसुलिन का निर्माण कहाँ पे होता है? तो अग्नाशय के बीटा सेल्स से इंसुलिन का निर्माण होता है और इसकी कमी से जो है डायबिटीज या फिर मधुमेह नामक बीमारी हो जाती है। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
मानव शरीर में निम्नलिखित हार्मोनों में से कौन सा रक्त कैल्शियम और फास्फेट को विनियमित करता है? इसका राइट आंसर है option number C, parathyroid hormone. Parathyroid hormone को हिंदू में परावटु कहते हैं, यानी पैराथायरा पैराथायराइड हार्मोन के द्वारा हार्मोन के द्वारा रक्त कैल्शियम व फास्फेट का विनियमन किया जाता है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैसीय स्थिति में पाया जाने वाला हार्मोन्स है। इसका राइट आंसर है option number B ethylene. Ethylene या एक पादप हार्मोन है जो कि गैसीय अवस्था में पाया जाता है तथा कच्चे फलों को पकाने के लिए एथिलीन का प्रयोग किया जाता है। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सामान्य मानव शरीर का तापक्रम होता है। सामान्य मानव शरीर का तापक्रम कितना होता है? इसका right answer option number D, इनमें से कोई नहीं। सामान्य मानव शरीर का जो तापक्रम होता है वो ninety ninety eight point six degree Fahrenheit होता है। वहीं बात की जाए सेल्सियस में तो थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस तथा अगर पूछे केल्विन में तो तीन सौ दस यानी थ्री हंड्रेड टेन केल्विन ये मानव शरीर का सामान्य तापक्रम होता है। इसमें कंफ्यूज नहीं होना। अगर फ़ारेनहाइट में पूछे तो 98.6 फ़ारेनहाइट, डिग्री सेल्सियस में पूछता है तो 37 डिग्री सेल्सियस, तो अगर केल्विन में पूछता है तो टेन थ्री हंड्रेड टेन केल्विन ये मानव शरीर का सामान्य तापक्रम होता है। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। उत्तराखंड राज्य की स्थापना हुई थी। उत्तराखंड राज्य की स्थापना कब हुई थी? फ्रेंड, इसको हमने पिछले वीडियो में एज ए क्वेश्चन के फॉर्म में पूछा था और ज़्यादातर स्टूडेंट के द्वारा इसका राइट आंसर दिया गया था। तो चलिए देखते हैं कि इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, वर्ष 2000 में उत्तराखंड राज्य की स्थापना वर्ष 2000 में की गई थी। वर्ष 2000 में तीन राज्यों को स्टैब्लिश किया गया था। कितने राज्यों को? कुल तीन राज्यों को स्टैब्लिश किया गया था। पहला है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ इसको मध्य प्रदेश से विभाजित करके 1 नवंबर 2000 को स्थापित किया गया है। दूसरा है उत्तराखंड, इसको उत्तर प्रदेश से काटकर बनाया गया था, कब? 9 नवंबर 2000 के। और तीसरा है झारखंड। तीसरा क्या है? झारखंड, इसको बिहार से काटकर अलग करके बनाया गया था, कब? 15 नवंबर 2000 को झारखंड की को एज ए स्टेट के फॉर्म में स्टैब्लिश किया गया था। चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन पर। भारतीय संविधान में कुल अनुसूचियां हैं। भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? ऑप्शन नंबर ए है बारह, ऑप्शन नंबर बी है सोलह, ऑप्शन नंबर सी है आठ एंड ऑप्शन नंबर डी है दस। फ्रेंड, जैसे कि आपको पता है कि जो हमारा लास्ट क्वेश्चन होता है वो, वो, वो उसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होता है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching my video. जय हिंद।